नमस्कार दोस्तों, Surendra Help चैनल में आपको स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में आप सीखेंगे ओरिजिनल ज़मीन का नक्शा अपने मोबाइल से कैसे निकालते हैं और अपना एड्रेस पर Post Office के माध्यम से कैसे अपने एड्रेस पर मंगवाते हैं, इसके बारे में इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट जानकारी देने वाला हूं। तो दोस्तों वीडियो को स्किप ना करें, वीडियो को पूरा देखें। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं और किस प्रकार से ओरिजिनल ज़मीन का नक्शा पुराना अपने मोबाइल से निकालते हैं इसके बारे में स्टेप बाय स्टेप आपको बतलाते हैं। दोस्तों अब आपको इसके लिए नक्शा लाने के लिए या मंगवाने के लिए कहीं पर जाने की कोई ज़रूरत नहीं है। घर बैठे आप नक्शा निकाल भी सकते हैं और अपना एड्रेस पर मंगवा भी सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले क्या करना है, अपने मोबाइल में गूगल या क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। ओपन हो जाने के बाद अब आपको क्या करना है, यहाँ पर सर्च में टाइप करना है DLRS, उसके बाद स्पेस देना है, उसके बाद यहाँ पर लिखना है बिहार। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं DLRS space Bihar लिख करके और इसको क्या करना है, सर्च कर देना है। दोस्तों सर्च कर देने के बाद अब आपके सामने में एक नया पेज खुल के इस तरह से आ जाएगा। अब आपको यहाँ पर थोड़ा सा पेज को ऊपर करना है। उसके बाद यहाँ पर तीसरा नंबर में आप देख सकते हैं डोर स्टेप डिलीवरी का जो ऑप्शन है, इसके ऊपर में आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। इसके ऊपर में जैसे ही आप क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको नया पेज खुल के आ जाएगा और यहाँ पर देख सकते हैं राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग भू अभिलेख एवं परिमाप निदेशालय बिहार राजस्व नक्शों की डोर स्टेप डिलीवरी सेवा। तो आप यहाँ से नक्शा निकाल भी सकते हैं और अपना एड्रेस पर मंगवा भी सकते हैं, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर आपको ऊपर करना है इसको। उसके बाद यहाँ पर एरिया टाइप के ऊपर में क्लिक करना है और जैसे ही आप क्लिक करेंगे यहाँ पर दो ऑप्शन खुल के आ जाएगा। एक है रूरल, उसके बाद है दूसरा है म्यूनिसिपल। तो आपको क्या करना है, अगर ग्रामीण क्षेत्र से आते हैं तो रूरल के ऊपर में क्लिक करना है, अगर आप शहरी क्षेत्र से आते हैं तो ये म्यूनिसिपल को क्लिक करना है, ठीक है। इसको सेलेक्ट कर लेना है। तो चलिए ग्रामीण का नक्शा कैसे निकालते हैं इसके बारे में बताते हैं। उसके बाद यहाँ पर मैप टाइप को सेलेक्ट करना है, तो यहाँ पर CS रहने देना है, ठीक है। उसके बाद आपको डिस्ट्रिक्ट का नाम यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर सारा डिस्ट्रिक्ट का नाम मिल जाएगा, यानी बिहार में जितना भी ज़िला है ये सारा ज़िला का नाम यहाँ से आप देख सकते हैं। तो जो भी ज़िला है उसको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद में यहाँ पर थाना नंबर, थाना का नाम सेलेक्ट करना है, ठीक है। तो यहाँ पर थाना को सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ पर मौजा वार्ड, यहाँ पर यानी गांव का नाम सेलेक्ट करना है। इसमें से जो भी आपका गांव का नाम है ये आ जाएगा, ठीक है। इसमें से जो भी आपका गांव का नाम है उसको सेलेक्ट कर लेना है। तो चलिए यहाँ पर गांव का नाम को हम सेलेक्ट कर लेते हैं। तो जैसे ये है गांव का नाम, इसको हम सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद दोस्तों नीचे में देख सकते हैं सर्च मैप के ऊपर में क्लिक कर देना है।
जैसे ही आप सर्च मैप के ऊपर में क्लिक करेंगे, आपके सामने में यहाँ पर ये देख सकते हैं, यहाँ पर आ गया है नीचे में खुल करके, यहाँ से आप नक्शा निकाल सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हैं मैप का टाइप, डिस्ट्रिक्ट का नाम, रेवेन्यू थाना, विलेज और क्लिक एंड व्यू मैप। उसके बाद यहाँ पर है नंबर ऑफ सीट और सीट नेम। तो जो भी आप एक सीट में बना है या दूसरा सीट में बना है, तो यहाँ पर राइट साइड में जो बॉक्स दिया हुआ है उसको टिक आउट करना है, ठीक है। टिक आउट कर देने के बाद उसके बगल में जो है एक नंबर के ऊपर में एक बार आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने में ये नक्शा खुल के आ जाएगा। तो देख सकते हैं ये ओरिजिनल नक्शा है, इसको आप जूम करके भी देख सकते हैं। यहाँ पर प्लॉट नंबर सभी दिखाई देगा, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हैं, तो ये एक वाला पर क्लिक किए हैं। उसके बाद अगर आप इसको भी देखना चाहते हैं तो इसको टिक आउट करना है, ठीक है। और यहाँ पर ई वाला जो ऑप्शन है, ई के ऊपर में क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे नीचे में नक्शा का मैप खुल के आ जाएगा और देख सकते हैं ये ओरिजिनल नक्शा है। यहाँ पर सभी प्लॉट नंबर यहाँ पर साफ साफ दिखाई देगा, ठीक है। यहाँ पर इस नक्शा के चारों तरफ में कौन कौन मौजा है उसका नाम दिया रहेगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर राइट साइड में सभी का नाम, यानी जिला का नाम, थाना नंबर, पुलिस स्टेशन, ये सभी का नाम यहाँ पर देख सकते हैं। और इस संकेत का मतलब क्या होता है ये यहाँ पर पूरा डिटेल्स में दिया गया है, ठीक है। तो इस तरह से आप निकाल सकते हैं। अगर आप इसको मंगवाना चाहते हैं अपना एड्रेस पर, तो इसको क्या करना है, यहाँ पर एड टू कार्ट नीचे में देख सकते हैं लिखा हुआ है एड टू कार्ट, इसके ऊपर में क्लिक करना है और यहाँ पर कुछ जानकारी आपको फिल करना है, ठीक है। और यहाँ पर प्रोसीड के ऊपर में क्लिक कर देना है। प्रोसीड के ऊपर जैसे ही आप क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको बता दिया जाएगा जो कितना पैसा आपको लगेगा, ठीक है, यहाँ पर टोटल। उसके बाद में यहाँ पर नाम आपको दे देना है, आपका नाम, ईमेल आईडी, फ़ोन नंबर और कंट्री और पिन कोड और एड्रेस का पता और चेकआउट के ऊपर में क्लिक करके जो भी आप एड्रेस में पता दिए हैं उस एड्रेस पर पोस्ट ऑफिस के माध्यम से आपके घर पर ये नक्शा चला आएगा, ठीक है। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया हो। तो दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।